Hello everyone, welcome to our channel join MNS academy. तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है Bsc Nursing 2021 की वो रिलीज़ हो गई है। थोड़े दिन पहले मैंने आपको न्यूज़पेपर कटिंग दिखाई थी जिसमें बोला था, तो अभी ऑफिशियली भी रिलीज़ हो गया है। और ये पीडीएफ वो लोग जनरेट करते हैं जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई जाती है। तो अगर आपने अभी तक ये पीडीएफ नहीं देखा तो मैं उसमें से जो की पॉइंट्स है वो मैं आपको बता दे रही हूँ, और ये पीडीएफ आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे कि आपको पता होगा कि छः कॉलेजेस मिलते हैं या यूनिवर्सिटी जिसको बोलते हैं, तो वो ये छः हैं, लेकिन ये टेस्ट के बाद मिलते हैं। एंड टोटल इस बार भी 220 सीट्स ही है। जैसे कि ये अलग अलग हॉस्पिटल्स है, इसमें कितने सीट अवेलेबल है वो यहाँ पे दिया हुआ है। नेक्स्ट जो सबसे बहुत इंपॉर्टेंट है और इसकी query डेली आती है, डेट ऑफ बर्थ की। तो डेट ऑफ बर्थ दिया है first October 1996 to thirty September 2004। Both dates are inclusive, मतलब इसके अंदर ही होना चाहिए आपका, ठीक है। तो अगर आपका डेट ऑफ बर्थ इन दोनों के बीच में है तो you can apply. Okay, secondly ये तो सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स के लिए होता है। अनमैरिड, डिवोर्स्ड या लीगली सेपरेटेड ये होना चाहिए, मैरिड नहीं होने चाहिए, ठीक है। नेशनैलिटी सिटीज़न ऑफ इंडिया ही होना चाहिए। नेक्स्ट इज सिलेक्शन प्रोसेस। तो इस बार भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन ही होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे 150 मार्क्स के, 90 मिनट्स आपको मिलेगा। बोला गया है अप्रैल में, अप्रैल 2021 में हो सकता है एग्ज़ाम। सब्जेक्ट्स क्या है पता ही होगा आपको, जनरल इंग्लिश, जनरल इंटेलिजेंस, यहाँ पे इंटेलिजेंस बोला है, जीके नहीं बोला, ठीक है। और साइंस, साइंस में क्या, bio, physics and chemistry, 50 50 50 marks का, ठीक है। और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। काफ़ी लोगों को ये चीज़ डाउट थी कि एग्ज़ाम के पेपर, अ, मतलब टफ होते जा रहा है उसका लेवल, तो मे बी नेगेटिव मार्किंग हो, तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली इसमें। Next point, this is also very important कि इस बार भी मल्टीपल शिफ्ट में ही एग्ज़ाम होगा। पिछली बार काफ़ी लोगों को लग रहा था कि कोविड की वजह से है, बट ऐसा कुछ नहीं है। इस बार भी मल्टीपल शिफ्ट में होगा और इस बार भी नॉर्मलाइजेशन का प्रोसेस अडॉप्ट किया जाएगा मेरिट लिस्ट निकालने के लिए, ठीक है। तो जैसे पॉइंट में मार्क्स आए थे हमारे 2020 में, तो वैसे ही इस बार भी होने वाला है। अगला है इंटरव्यू एंड मेडिकल का, तो ये तो टेस्ट क्लियर होने के बाद ही होगा, तो अभी आपको इस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और इंटरव्यू और जो मेडिकल होगा वो जून में होगा, ठीक है, जून 2021 यहाँ पे डेट्स दिए हुए हैं। अगला इसमें भी रिजर्वेशन सीट्स होती है, तो for S C and S T candidates 15 seat reserved हैं, एंड फॉर एनसीसी कैंडिडेट जिनके पास सर्टिफिकेट सी है उनके लिए 25 सीट्स हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट नोट में दिया है कि जो रिजर्वेशन सीट्स है वो अप्लाई होगा while preparing the combined merit list. जब कंबाइंड मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, कंबाइंड मेरिट लिस्ट क्या होता है, आपका जो रिटन एग्जाम है प्लस इंटरव्यू और मेडिकल, ये तीनों की लिस्ट जो बनाई जाती है एक साथ, उसमें आपका ये लगेगा, ठीक है। एनसीसी सर्टिफिकेट है अगर आपके पास और एससी एसटी कैंडिडेट हो आप, तो तब आपको यहाँ पे कुछ फ़ायदा हो सकता है।
अगला है टेस्ट सेंटर के बारे में। टेस्ट सेंटर कैसे होता है, तो कैंडिडेट्स जो होते हैं उनको तीन एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ करने होते हैं, ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस देना होता है जब हम लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भर रहे होते हैं, ठीक है। First apply first allot basis पे होता है, मतलब आप जितना जल्दी अप्लाई करोगे उसी हिसाब से आपको मिलेगा। तो इसलिए फर्स्ट डे ही काफ़ी बच्चे भरते हैं और वेबसाइट चलना बंद हो जाती है इसी की वजह से, ठीक है। तो फर्स्ट वीक के अंदर अंदर भर देना। तो नेक्स्ट पॉइंट है हाउ टू अप्लाई. अब अप्लाई कैसे करना है, जिन्होंने पहले किया है उनको पता होगा, जिन्होंने नहीं किया फर्स्ट टाइम करने वाले हैं तो आपको क्या करना है, अप्लाई करना होता है, एप्लीकेशन फ़ीस ऑनलाइन ही देनी होती है। अप्लाई कब से कब तक करना है, seventeen February twenty twenty one to ten March twenty twenty one. तो इन दोनों डेट्स के बीच में आप कभी भी अप्लाई कर सकते हो। इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना है W W W join Indian army dot N I C dot in. इस वेबसाइट पे जाके आप अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए क्या करना है, आपको अपनी ईमेल आईडी से पहले खुद को रजिस्टर करना होगा, एक यूज़र आईडी बनानी होगी और अपना खुद का एक पासवर्ड सेट करना होगा। आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड याद रखना है और ईमेल आप ऐसा देना जो चलता हो, जिसको आप रेगुलर यूज़ करते हो, ठीक है। क्योंकि ईमेल आता है, जैसे कुछ भी नोटिफिकेशन आता है तो वो आपके ईमेल पे आता है, तो इसलिए ईमेल आपको करेक्ट देना है। अगला है फ़ीस कितनी लगती है, ये भी किसी ने पूछा था मुझसे, तो सेवन फिफ्टी रुपीज़ इस बार भी फ़ीस है। पिछले बार बढ़ा दी थी, मतलब इससे पहले लगता था हमें वन फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, और पिछले साल से ये हो गया है सेवन फिफ्टी। तो मैंने इसलिए नहीं तब इन्फॉर्म किया था, मुझे लगा इस साल भी इंक्रीज़ ना हो जाए, पर अभी भी सेवन फिफ्टी है, तो आपको सेवन फिफ्टी पे करना होगा फॉर्म भरने के बाद। नेक्स्ट इसमें एक चीज़ दी हुई है कि जब आपका सक्सेसफुल पेमेंट हो जाएगा तो आपको एक डी यू नंबर देते हैं, वो आपको अच्छे से नोट करके रखना होता है। आगे की कुछ इन्फॉर्मेशन या लॉगिन करने के लिए तो आपको वो नंबर चाहिए होता है, तो आप उसको स्क्रीनशॉट लेके रखना या फ़ोटो या प्रिंट ले लेना। अगला है जो एडमिट कार्ड है वो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम का अवेलेबल हो जाएगा W W W join Indian army dot N I C, मतलब इनकी वेबसाइट पे सेकेंड वीक ऑफ अप्रैल तक। तो एग्ज़ाम में भी थर्ड वीक या फोर्थ वीक अप्रैल या मई में हो, ठीक है। वैसे बोला तो उधर गया था अप्रैल में, लेकिन अगर एडमिट कार्ड ही सेकेंड वीक में निकलेगा तो एक हफ्ते बाद ही एग्ज़ाम होता है, ठीक है। कोई भी एडमिट कार्ड पोस्ट के द्वारा सेंड नहीं किया जाएगा, ये यहाँ पे बोला गया है, no admit card will be send by post. तो जैसे मैंने अभी बताया तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है take the print out of our payment receipt. तो जो पेमेंट रिसिप्ट होती है उसको आपको प्रिंट लेके रखना है, ठीक है। डाउनलोड कर लोगे साइट से और बाद में प्रिंट ले लेना, और उसको आप जो मतलब जब फाइनल आप अपना सबमिशन दे रहे हो उससे पहले आप अपना पूरा फॉर्म एक बार अच्छे से रीड कर लो, क्योंकि आप दो बार यहाँ पे अगर सबमिट करोगे एक ही फॉर्म को तो वो काउंट नहीं होता है और आपका फॉर्म सबमिट नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है कि कैंडिडेट ही रिस्पॉन्सिबल है कि सक्सेसफुल पेमेंट हुआ कि नहीं उनका, तो आपको खुद ही चेक करना होगा कि आपका पेमेंट हो गया कि नहीं, उधर आ जाता है, ठीक है। आपका फॉर्म के उधर मतलब जहाँ पे आपने फिल किया है वहाँ पे बता देता है कि आपका पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं, तो आप चेक कर लेना वहाँ से भरने के बाद। देन बोला है एडमिट कार्ड उन्हीं लोगों का जनरेट होगा, उन्हीं कैंडिडेट्स का जनरेट होगा जिनका पेमेंट सक्सेसफुल हुआ है, ठीक है, और जिनके पास डी यू नंबर है।
तो जब आपको एडमिट कार्ड लेना होता है ना तो आप, आपको डी यू नंबर वहाँ पे एंटर करना होता है। तो वही बोला है कि enter the correct D U number, तो इसलिए आपको डी यू नंबर अच्छे से संभाल के रखना है। और कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म आपको मेल नहीं किया जाएगा या पोस्ट नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट बोला है कि आपको कोई भी रिफंड नहीं दिया जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म के लिए, ठीक है। अगर आपने गलती से दो बार पे कर दिया या आ, कुछ हो गया तो आपको कोई उसका रिफंड नहीं मिलने वाला। डुप्लीकेशन फॉर्म अगर आप सबमिट करोगे तो वो रिजेक्ट हो जाएगा, जैसे मैंने अभी बताया। और बोला है कि यहाँ पे मैंडेटरी है कैंडिडेट्स को कि एक्टिव ईमेल, जैसे मैंने बोला कि मेल आता है कभी कभी और अगर सिलेक्शन भी हो गया तो वो भी आपके मेल पे ही आता है, तो ईमेल आपको बहुत करेक्ट देना है और मोबाइल नंबर भी सही सही देना है आगे के जो भी उनके प्रोसेस होंगे उसके लिए। आगे सिलेक्शन का प्रोसेस कुछ बताया गया है कि जो सिलेक्शन होती है वो उसमें आपको टेन प्लस टू का ओरिजिनल मार्क्स सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता है। उनके काफ़ी सारे क्राइटेरियाज होते हैं, अगर उसमें आप एलिजिबल नहीं हुए तो आपका मतलब सिलेक्शन नहीं होगा, बस ये बोला है। फॉर्म से रिलेटेड यही सब चीज़ें थी जो कि मैंने आपको पूरा डिटेल में बता दिया। फिर भी आप एक बार पीडीएफ डाउनलोड करके खुद से रीड कर लेना। और ये लास्ट पॉइंट है जो टेंथ है, ये बोले reason for rejection of online application are incomplete application, submission of more than one application, non payment application processing fees. तो ये होता तो नहीं है ज़्यादातर, लेकिन अगर आपने इनमें से कुछ किया है तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा ऑनलाइन एप्लीकेशन ही। तो बस पीडीएफ में इतना ही था और जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी मैंने बता दी है। तो आज के वीडियो में इतना ही। सो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर देना, स्पेशली उन बच्चों के साथ जो फर्स्ट टाइम फॉर्म भरने वाले हैं। All the very best, thanks for watching.